नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय कार्यक्रम आर पार। पहले न्योता दो, न्योता दो, अब प्राण प्रतिष्ठा में जाने से साफ नो और साफ नो, यानी साफ इंकार। यह उस विपक्ष का हाल है व्यूअर्स, दर्शकों, जो पिछले दो महीने से रट लगाए रखा था कि ram mandir के कार्यक्रम में कार्यक्रम में हमें भी न्योता चाहिए, हमें भी जाना है, क्योंकि ये अकेले भारतीय जनता पार्टी का कार्यक्रम बिल्कुल नहीं है। लेकिन तारीख नजदीक आते ही, न्योता मिलते ही पूरे विपक्ष ने पलटी मार दी है। ना सोनिया गांधी, ना mallikarjun kharge, ना अधीर रंजन चौधरी, ना mamata banerjee, ना sitaram yechury, ना akhilesh yadav, कोई भी अयोध्या जाने को तैयार नहीं है। और akhilesh yadav ने तो दो कदम आगे बढ़कर और निमंत्रण देने वालों को ही पहचानने से साफ इंकार कर दिया। सवाल यह है दर्शकों, व्यूअर्स, कि निमंत्रण ठुकराने के पीछे कहीं वोट बैंक वाला एक बड़ा एंगल तो नहीं है, क्योंकि akhilesh yadav की पार्टी स्वामी प्रसाद मौर्य ने akhilesh yadav की पार्टी के स्वामी प्रसाद मौर्य ने मंदिर के कार सेवकों यानी ram mandir के कार सेवकों को अराजक बता डाला है और तो और उनको मरवाने के फैसले को भी पूरी तरह सही करार दिया है। लेकिन मुद्दा यह भी है कि क्या विपक्ष ram mandir के मामले में दशकों पुरानी गलती एक बार फिर दोहरा रहा है? आज इसी सवाल पर होगी देश की सबसे प्रमाणिक बहस, वोट बैंक से प्यार, निमंत्रण अस्वीकार। आज का आर पार इसी पर व्यूअर्स।
मैं नहीं जानता हूं, न मेरा कोई परिचय है, न मेरी उनसे कभी कोई मुलाकात हुई होगी। हमारे व्यवहार में यही माना जाता है, जो परिचय जिनका होता है वही एक दूसरे को व्यवहार देते हैं।
akhilesh yadav प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएँगे, सोनिया गांधी प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएँगी, rahul gandhi प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएँगे, mallikarjun kharge प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएँगे, mamata banerjee प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएँगी। लेकिन प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण अस्वीकार करने पर सियासी बखेड़ा खड़ा हो गया है।
akhilesh yadav जी के सिर पर स्वामी प्रसाद मौर्य जी का भूत सवार हो गया है। akhilesh yadav जी स्वामी प्रसाद मौर्य से इतने डरते हैं, इतने डरते हैं, जैसे बच्चा डरता है ना भूत से, इस तरह डरते हैं। निमंत्रण को ठुकराना परम दुर्भाग्य का विषय है।
उधर श्रीकृष्ण जन्मभूमि के मुख्य पक्षकार मनीष यादव ने akhilesh yadav को पत्र लिखकर पूछा है कि आप कभी मथुरा में श्रीकृष्ण जन्मभूमि क्यों नहीं गए। लेकिन इसी बीच विवादों के स्वामी ने कार सेवकों को अराजक बताकर नया बवाल मचा दिया।
बड़े पैमाने पर अराजक तत्वों ने जो तोड़फोड़ की थी, तत्कालीन सरकार ने संविधान की रक्षा के लिए, कानून की रक्षा के लिए, अमन चैन कायम रखने के लिए उस समय जो गोली चलवाई थी वो सरकार का अपना कर्तव्य था, सरकार ने अपना कर्तव्य निभाया था।
है स्वामी प्रसाद मौर्य जी को अपना नाम बदलकर भी कुछ और रख लेना चाहिए। जैसे कभी लोग मियाँ मुलायम कहते थे, मियाँ मौर्य लिखा जाए तो वो अच्छा होगा, स्वामी नहीं होना चाहिए।
स्वामी प्रसाद मौर्य पागल हो गया है, अब उसके पास न तो सत्ता है, इसलिए वो पागलपन में, व्याकुलता में इस तरह से उलुल जुलुल बयान दे रहा है।
उधर लालू यादव की पार्टी के विधायक फतेह बहादुर ने भी ram mandir पर विवादित बयान दिया है।
मंदिर से कितने आईएएस निकलेंगे, कितने आईपीएस निकलेंगे, कितने डॉक्टर बनेंगे, कितने इंजीनियर बनेंगे।
लेकिन ram mandir के बहाने केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी congress और पंडित नेहरू पर निशाना साधा है।
500 वर्षों का संघर्ष, 100 सालों से ज्यादा कोर्ट के चक्कर अब पूरे हो गए।
Yes yes sir. Yes sir Thane.
भव्य ram mandir का निर्माण भी हम सबकी आंखों के समय ही हो रहा है, क्योंकि नेतृत्व हमें पंडित नेहरू जी का मिला। उनके पास स्वदेशी चिंतन और विचारधारा का अभाव था। राम राज्य की परिकल्पना से पूर्ण भारतवासियों के ऊपर शासन करने में वो अक्षम थे।
राम नाम पर वार और पलटवार के बीच एआईएमआईएम ने मायावती को पीएम उम्मीदवार बनाने का दांव चल दिया है।
बहन कुमारी मायावती जी बेहतरीन मुख्यमंत्री साबित हुई थी और मैं समझता हूं कि अगर उनको प्रधानमंत्री का दावेदार घोषित करके चुनाव लड़ा जाता है तो वो भविष्य में बेहतरीन प्रधानमंत्री भी साबित होंगी।
लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल है कि क्या वोट बैंक के चक्कर में विपक्ष के नेता प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम से दूरी बनाकर चल रहे हैं? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, वोट बैंक से प्यार, निमंत्रण अस्वीकार।
और आप सोचिए, पहले कह रहे थे बुलाओ बुलाओ बुलाओ, अब कह रहे हैं कि हम बुलाने पर भी नहीं जाएंगे। लेकिन अब वक्त है आर पार के सुप्रसिद्ध विश्लेषण का। आइए नजर डाल लेते हैं मैजिक वॉल पर वोट बैंक की निष्ठा में प्राण प्रतिष्ठा से दूरी तक का विश्लेषण। सोनिया गांधी, mallikarjun kharge, अधीर रंजन चौधरी प्राण प्रतिष्ठा को आरएसएस का इवेंट बताकर किनारा कर दिया है, यानी इंकार कर दिया है। akhilesh yadav प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का निमंत्रण अस्वीकार किया, निमंत्रण देने वालों को पहचानने तक से इंकार कर दिया।
mamata banerjee दूसरे संप्रदाय के लोगों की अनदेखी हो रही है, mamata banerjee ये कह रही है। स्वामी प्रसाद मौर्य, विवादों के स्वामी, कार सेवकों को अराजक बताया और इन्हें मरवाने के फैसले को सही ठहराया। यानी कार सेवकों को तो गोली मरवाई गई, ram mandir की जो कार सेवा कर रहे थे उसको सही बता रहे हैं। सोचिए कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं समाजवादी पार्टी का। समाजवादी पार्टी भी भीतर से यह बात अब समझ चुकी होगी। बढ़ता हूं मैं आगे। असदुद्दीन ओवैसी muslim युवकों से बोले, अयोध्या में जो हो रहा है उससे तुम्हें तकलीफ नहीं होती क्या? बदरुद्दीन अजमल, मुसलमान भाइयों से अपील करता हूं कि वो 20 से 26 जनवरी तक यात्रा ना करें। और बड़ा सवाल आज का यक्ष प्रश्न, क्या 80% आबादी की आस्था कुछ नेताओं के लिए मायने नहीं रखती? यही सवाल है आज का। और मेरे साथ बात करने के लिए कौन-कौन है, आइए। डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी मेरे साथ bjp के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट प्रवक्ता हैं, मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव जी हैं, लेफ्ट के नेता हैं, मेरे साथ तहसीन पूनावाला हैं, राजनीतिक विश्लेषक है, आसिम वकार है प्रवक्ता एआई एमआईएम के, मेरे साथ रोहित अग्रवाल हैं, इंडिया अलायंस के पार्टनर हैं, आरएलडी के प्रवक्ता हैं और आरएलडी और सपा का गठबंधन भी है। आपका भी अभिनंदन है। मैं तहसीन पूनावाला शुरुआत आपसे करता हूं। सोनिया जी का इंकार, खड़गे जी का इंकार, अधीर बाबू का इंकार, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में अगर चले जाते तो क्या घट बढ़ जाता?
अमित जी, आपके शो में शिरकत करने का मौका मिला, इसलिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ।
जी
और जितने भी हमारे देशवासी 22 तारीख का इंतजार कर रहे हैं उनको बहुत बहुत बधाई और साधुवाद। मैं विन-, बड़ी विनम्रता से आपसे दो सवाल पूछ सकता था। बड़ी आसान चीज है कि सोनिया जी चले जाए और खड़गे जी चले जाए, और ये क्योंकि ये जो, अ, ये है कि ठीक है, एक प्राण प्रतिष्ठा के जो कार्यक्रम हो रहा है उसमें जाए और पॉलिटिकली उनको नुकसान नहीं होता, मैं इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन आप दो चीज की जवाब दीजिए। मंदिर का अब तक निर्माण कंप्लीट नहीं हुआ है, अब तक कंप्लीट नहीं हुआ। दूसरी चीज, हमारे जो शंकराचार्य, चार शंकराचार्य जी भी नहीं जा रहे, और शंकराचार्य जी ने क्या कहा है उसके बारे में कोई भी एक स्टेटमेंट नहीं चला रहा है, क्यों? तो क्या जो हमारे शंकराचार्य जिसमें हम सब उनके सामने अपना सर झुकाते, क्या वे भी अस्सी परसेंट, अस्सी फीसद भारतीयों के जो आस्था है उसका ख्याल नहीं रख रहे? देखिए, ये पॉलिटिकल विवाद नहीं है, ये कोई पॉलिटिकल कार्यक्रम नहीं है। हमारे राम जी आ रहे, इतने वर्षों बाद आ रहे, सबको इस पर फक्र है, सब इस पर खुशी मना रहे। कुछ लोग हैं आपके यूनिट में से जो शायद 22 तारीख को नहीं जाएगी, 30 तारीख को जाएगी, 24 तारीख को जाएगी, 25 तारीख को जाएगी, तो क्या वे कम हिंदू है? क्षण क्षण और कण कण में है श्री राम, क्षण क्षण और कण कण में है श्री राम।
नहीं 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 अब अब आप बोलेंगे जिन पुलिस वालों की बात ड्यूटी लगेगी, जिन जिनकी ड्यूटी नहीं लगेगी तो वो वो नहीं नहीं ये ये you you कांट, आप मीडिया के लोग वहां पे कौन से जा रहे हैं कौन से नहीं जा रहे हैं उससे इक्वेट नहीं कर सकते।
तो फिर नहीं, मैं पुलिस वालों की बात नहीं कर रहा हूं, मैं, मैं नहीं, नहीं, मैं नहीं, नहीं, कैसे कैसे?
मेरा प्रश्न आपसे बहुत सरल है तहसीन भाई, तहसीन भाई, मैं आपसे, मेरा आपसे, मेरा आपसे सवाल ये है, आपने बोला कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, ये अच्छी बात है, तो अच्छी बात में अपना स्वीकारता देना गलत क्यों है?
चलिए चलिए मैं वो भी छोड़ देता, चलिए मैं वो भी छोड़ देता, मेरा मेरा जी तो क्या चार शंकराचार्य जी जी बहुत, मैं बहुत खुश हूँ।
अगर खड़गे जी वहाँ चले जाते, चलिए सोनिया जी की हो सकता है हेल्थ का इशू हो, कोई और विषय हो, सोनिया जी नहीं जा पा रही, खड़गे जी जा सकते हैं, अधीर रंजन चौधरी जा सकते हैं। विवेक, मैं आपसे सवाल पूछता हूं, sitaram yechury भी नहीं जा रहे, akhilesh yadav ने तो निमंत्रण ही अस्वीकार कर दिया है। क्या आपको लगता नहीं अगर विपक्ष के चार नेता चले जाते तो क्या बढ़ जाता और क्या कम हो जाता?
नहीं नहीं, हमने तो लेफ्ट ने तो पहले ही मना कर दिया था। जो जो सबसे पहले जो मनाही हुई है इस इवेंट की, वो तो वामपंथियों ने ही करी है। और sitaram yechury तो बाकायदा मीडिया के सामने आए, उन्होंने बाइट दी और अपनी रीजनिंग दी। एक तो धर्म आपका व्यक्तिगत मामला है, आप उसको पॉलिटिकल लाइफ में क्यों ला रहे हैं?
नहीं, मैं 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 ये इंकार ही नहीं कर रहा कि sitaram yechury ने स्वीकारता दी, मैं पूछ रहा हूं ये अस्वीकार क्यों कर रहे हैं निमंत्रण को?
जी जी
चलिए आपकी पार्टी तो नास्तिक है, लेकिन लेकिन congress तो नास्तिक नहीं है, अखिलेश जी तो नास्तिक नहीं है, या सपा तो नास्तिक नहीं है।
भाई, उसके दो कारण हैं। पहला कारण जी नहीं, देखिए ऐसा है कि नहीं नहीं, नास्तिक तो शंकराचार्य भी नहीं है, नास्तिक तो शंकराचार्य भी नहीं है। अब सुधांशु त्रिवेदी शंकराचार्य से आज बड़े हो गए हैं तो वो जस्टिफाई कर देंगे और शंकराचार्य की बातों पर टिप्पणी भी नहीं करेंगे, गोलमोल बात करेंगे, ये भी मैं जानता हूँ। लेकिन यह है कि जो पॉलिटिकल इवेंट बन चुका है, मैंने आपके शो में पहले भी कहा था, प्राइम मिनिस्टर धर्मगुरु बन गए हैं और जो धर्मगुरु हैं वो पॉलिटिशियन बनते चले जा रहे हैं। तो ये जो पॉलिटिशियन और धर्मगुरुओं का जो नेक्सस है, ये देश के लिए कोई हेल्दी चीज नहीं है। तोड़ना होगा इसको, बहिष्कार होना चाहिए इस पॉलिटिकल इवेंट का। आप 23 को जाइए, 24 को जाइए, 30 को जाइए, जाइए ना जाइए, आपकी मर्जी, यह आपका व्यक्तिगत मामला है। आप राम की रोज पूजा करिए, कोई राम के खिलाफ नहीं, कोई अयोध्या के खिलाफ नहीं है।
नहीं भाई, आप कह रहे हैं बहिष्कार होना चाहिए इस इवेंट का, तो बहिष्कार तो कर ही रहा है समूचा विपक्ष।
हम इस इवेंट का बिल्कुल, क्योंकि यह पॉलिटिकल, ये एक पॉलिटिकल इवेंट है,
चलिए ओवैसी की पार्टी तो खुल्लम खुल्ला कह रही है कि हम तो ये हम इस ram mandir को नहीं मानते, वो तो खुल्लम खुल्ला कह रही है कम से। और आप आप कह रहे हैं कि हम बहिष्कार कर रहे हैं, लेकिन हम ram mandir को तो मानते हैं, लेकिन हम हम प्राण प्रतिष्ठा का बहिष्कार कर रहे हैं।
हम हमने ये नहीं, देखिए आप, हम पॉलिट
यानी आप कह रहे हैं कि ram mandir की जो प्राण प्रतिष्ठा हो रही है उसका हम बहिष्कार कह रहे हैं। या तो आप आपको लगता है कि इस देश की 80% आबादी जो है वो फॉर ग्रांटेड है, ऐसा लग रहा है क्या विपक्ष को?
बिल्कुल जी हाँ नहीं, 80% प्रधानमंत्री 80% के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, चुन गए, इलेक्शन में सीटें आ गई, वो एक अलग इशू है।
बिल्कुल नहीं है।
लेकिन, लेकिन आप bjp, आरएसएस और संघ परिवार को राम का रिप्रेजेंटेटिव और 80% हिंदुओं का रिप्रेजेंटेटिव मत बताइए। मेजॉरिटी हिंदू जो है वो पीस लविंग है और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस में विश्वास रखते हैं।
नहीं, मैं तो बिल्कुल नहीं बता रहा। मंदिर का बहिष्कार करने की बात तो अभी आपने करी।
हाँ, तो राम के लिए भाई 23 को चाहे भाई मंदिर के ना का बहिष्कार की किसी ने बात नहीं कही है, अयोध्या के बहिष्कार की बात नहीं कही है मैंने।
अब you made your point, you made your point. अब अब विवेक, विवेक मेरा निवेदन है, मेरा निवेदन है, आपने बड़ी बात बोली है। इस समय इस समय सोशल मीडिया पे बड़े सारे व्यूअर्स हमें देख रहे हैं। देखिए, कुछ चीजों पे कुछ चीजों पे साफगोई से बात आज हो जानी चाहिए और मुझे लगता है कि स्पष्टतावादी तरीका सबसे बेहतर तरीका होता है बात करने का।
जी
और मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को एंडोर्स नहीं करता, ना असदुद्दीन ओवैसी को, ना भारतीय जनता पार्टी को, लेकिन दोनों का रुख तो एकदम क्लियर है।
जी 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 जी
यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि एक तरह से आप कह रहे हैं हम, हम बहिष्कार होना चाहिए इस कार्यक्रम का। तो सुधांशु त्रिवेदी पॉलिटिकल इवेंट का तो कार्यक्रम तो पॉलिटिकल है नहीं, ये सब पॉलिटिकल पार्टियों को बुलाया नहीं, सब पॉलिटिकल पार्टियों को बुलाया ना, हिस्सेदारी तो, हिस्सेदारी तो आपकी भी उतनी होती है ना, हिस्सेदारी तो आपकी भी उतनी होती, जाते तो सही, जाते तो सही।
नहीं, इवेंट का, पॉलिटिकल इवेंट का, ये एक पॉलिटिकल इवेंट है। हमने हमने नहीं कहा कि राम का बहिष्कार करो या अयोध्या के मंदिर का बहिष्कार करो। नहीं नहीं, हमारी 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 धर्म और और पॉलिटिक्स के नेक्सस में कोई हिस्सेदारी नहीं है।
अगर वहाँ पे 5-7 विपक्ष के नेता खड़े होते तो कैसे bjp को क्रेडिट मिल जाता? लेकिन अब तो आप ऐलान कर चुके हैं कि हम नहीं जाएँगे, तो ऐलान करने के बाद आप जाइएगा कैसे फिर?
नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए किसी को विपक्ष के।
सवाल तो यह भी खड़ा होगा, देश भी देख रहा है भाई।
हम तो आम नागरिकों को भी कह रहे हैं, हम तो आम नागरिकों से भी अपील करते हैं कि see through the politics of BJP.
Okay sir, you made your point.
हम तो आम नागरिकों से भी अपील करते हैं।
ठीक है, आम नागरिक आपकी अपील सुन रहे होते तो कुछ होता आप लोगों का। ओके सुधांशु त्रिवेदी, आम नागरिकों को भी, को भी अपील है और बहिष्कार करने की भी बात है।
अब वो तो देखिए साहब, वो तो एक, हाँ।
सुनिए,
ये bjp का इवेंट है, दैट्स द बेसिक पॉइंट. तहसीन,
आम नागरिक से वो, आम नागरिक से वो पार्टी अपील कर रही है जिसका एक भी सांसद चुन के नहीं जा पाया है। और अभी विवेक श्रीवास्तव कह रहे थे कि पॉलिटिशियन, पॉलिटिक्स और धर्म का नेक्सस नहीं होना चाहिए। वो पार्टी है जिसने पश्चिम बंगाल में फुरफुरा शरीफ के गद्दी नशी पीरजादा अब्बास सिद्दीकी, जो मजहबी लीडर हैं, muslim धर्मगुरु हैं, उनकी पार्टी के साथ नेक्सस बनाया है। वो सेकुलर है, क्योंकि उसका नाम भी है इंडियन सेकुलर फ्रंट। क्यों? वही है ना। देखिए, एक तो ये बैठे हुए हैं, बिल्कुल सही मैं कहता हूं, हम कब कहते हैं कि हम 80% हिंदुओं के इकलौते रिप्रेजेंटेटिव हैं, मगर 20% के कई ठैया रिप्रेजेंटेटिव यहां आपके पास बैठे हुए हैं। muslim लीग के साथ गठबंधन congress करती है और राहुल गांधी जी का वो बयान याद करिए
नहीं नहीं, यहां कोई नहीं। आप शंकराचार्य पे कमेंट करिए जरा आज,
शांत विवेक, शांत
कि जिसमें उन्होंने विदेश में जाके
आप bjp का स्टैंड शंकराचार्य पे बताइए जरा।
विवेक, विवेक डिस्टर्बिंग एलिमेंट बन के काम नहीं होता।
ये बोला था, भाई क्या आए बाएं बोलने लगते हैं, यही इस आदमी के साथ प्रॉब्लम है।
आपने अपने वक्तव्य को रखा, वो चुप रहे,
नहीं नहीं, डिस्टर्बिंग एलिमेंट नहीं हो, ये गोलमोल कर रहे हैं।
आपने अपने टर्न में बोला जनाब, मैंने सिर्फ फैक्ट रखा है,
bjp का क्या स्टैंड है शंकराचार्य पे?
ठीक है
कोई फैक्ट अगर गलत रखा हो तो बता दीजिए।
एक लाइन का प्रश्न है मेरा, मैं कोई डिस्टर्ब नहीं कर रहा।
सर,
भाजपा का स्टैंड शंकराचार्य
अरे भाई, मेरा
ठीक है,
पे बताइए जरा,
प्रश्न सिर्फ यह बताइए, muslim धर्मगुरु के साथ पॉलिटिकल नेक्सस बनाए हो कि नहीं? बोलो हां या ना, बाकी बात बाद में करो। बताओ भाई, फिर भाषण देते हो आके कि पॉलिटिक्स और धर्म का नेक्सस नहीं होना चाहिए। बोल भाई।
जवाब, जवाब सुधांशु
अब चलिए, वो नहीं बोल पाएंगे, अब मैं जवाब देता हूं।
सही है या गलत?
दूसरी पार्टी, याद करिए rahul gandhi जी क्या बोले थे विदेश में जाके, जब उनसे पूछा गया कि आपका तो muslim लीग से गठबंधन है, तो उनकी शब्द नहीं भाव भंगिमा भी देखिएगा, उन्होंने क्या बोला था, Muslim League is absolutely secular, I am having no problem about it. और किसी congress के व्यक्ति से पूछिएगा, congress का प्रतिनिधि ना हो तो तहसीन भाई से पूछिएगा, if Muslim League is absolutely secular but BJP is absolutely communal.
जी, जी
ये जो आप धोखा देने का प्रयास लोगों को करते हैं उसी लिए होता है। और मैं एक और बात कहूंगा, देखिए मैं पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ढंग से लेता हूं। पहली बात तो मैं कहता हूं, अगर इन्होंने जाने का मना किया है तो अपनी परंपरा के अनुरूप किया है। 49 में मूर्तियां हटवाने के प्रयास करने वाले नेहरू जी से लेके उसके बाद मुसलमानों को भड़काकर 61 में मुकदमा दर्ज करवाने वाली कांग्रेस से लेके छाछठ में गोरक्षक संतों पर गोलियाँ चलवाने वाली कांग्रेस इंदिरा जी के जमाने में, 1976 में जब रूटीन खुदाई में आठ आठ खंभे निकल आए तो कम्युनिस्टों के दबाव में उसको रुकवाने वाली इंदिरा जी की कांग्रेस, तो राजीव जी के जमाने में कार सेवकों के हत्यारों का समर्थन करने वाली कांग्रेस, तो नरसिम्हा राव के समय में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट लाने वाली कांग्रेस, तो सोनिया जी के समय में राम को काल्पनिक कहने वाली कांग्रेस और हिंदुओं को आतंकवादी कहने वाली कांग्रेस जो कर रही है वो अपने गुणों के अनुरूप कर रही है। हां, मगर अगर इनके यहां किसी के दिल में थोड़ी सी सच्चाई होगी तो शायद मुझे लगता है वो उनको भजन याद आ रहा होगा। हरिओम शरण का पुराना भजन था, मैली चादर ओढ़ के कैसे द्वार तिहारे आऊं, हे पावन परमेश्वर तेरे मन ही मन शर्माऊं। इनके परिवार के लोग यही बोल रहे होंगे कि मैली चादर ओढ़ के हमारा परिवार का व्यक्ति कैसे जाएगा, हम मन में
यही यही गाना शंकराचार्य के लिए भी गा दीजिए एक बार, एक बार
तहसीन बोलेंगे अब उसके बाद।
शर्मा रहे हैं, मगर क्या करे राजनीति के हिसाब से ये 1990 से पहले के दौर में अटके हुए हैं।
शंकराचार्य, ऑनरेबल शंकराचार्य के लिए भी गा दीजिए गाना यही।
अरे तो muslim समाज के तमाम लोग समर्थन कर रहे हैं, कई muslim कार सेवक जा रहे हैं, कई muslim महिलाएँ जो ध्वजा लेके जा रही हैं, मगर ये 1990 से पहले के दौर में अटके हुए हैं।
हाँ, शंकराचार्य भी muslim, muslim समाज का, का, का समर्थन कर रहे हैं।
ठीक है, अब तहसीन पूनावाला की बारी है क्योंकि उनका ऑडियो और वीडियो दोनों चला गया था।
जूम कट गया।
तहसीन पूनावाला, जवाब, जो बात सुधांशु ने रखी कि कांग्रेस अपने इतिहास को फॉलो कर रही है, इतिहास को फॉलो करा है तभी ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जा रही है, और खामियाजा हमने देखा है राम का विरोध करने का कांग्रेस पॉलिटिकली।
अम-, अमित जी, सुधांशु जी की मैं बहुत आदर करता हूँ, उन्होंने तीन चार चीजें की, उम्मीद है आप मुझे सारे सवालों का जवाब देने दोगे।
जी सर,
सुधांशु जी ने अपनी बात समाप्त की, ये कहते हैं कि कांग्रेस का जो एफिडेविट था, हालाँकि वो ram mandir को लेकर नहीं, राम सेतु को लेकर था कि राम जी काल्पनिक है। यही बात महेश शर्मा जी ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कही जब माननीय मोदी जी उस पार्लियामेंट में बैठे थे। महेश शर्मा जी पे कोई एक्शन तो हुआ नहीं आज तक। मां सीता के मंदिर का जो निर्माण का काम है, केंद्र सरकार ने कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया है। बिहार के अंदर कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया। बिहार में इनकी सरकार भी थी। मां सीता को काल्पनिक बना, बताने वाले आज भा-, कांग्रेस पे आरोप लगाते हैं।
जी जी
खैर, मैं इस तूतू मैं में नहीं गिनना चाहता हूँ। इनकी क्या मजबूरी है कि आज भी संजय निषाद के साथ ये गठबंधन में जिन्होंने राजा राम और भगव और, अ, राजा दशरथ को, भगवान राम और राजा दशरथ को क्या-क्या उन्होंने कहा, मैं उसमें भी नहीं गिनना चाहता हूँ, ये विवाद का विषय नहीं। दो सवालों के माननीय सुधांशु जी जवाब दे। एक, चारों शंकराचार्य नहीं जा रहे, और शंकराचार्य जी को मैं वर्बैटम कोट कर रहा हूं, वे कहते हैं कि ये क्या जरूरत थी कि आप 22 जनवरी को ये काम, मंदिर का उद्घाटन, ये प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम कर रहे हैं, जबकि मंदिर निर्माण का कार्य पूरा नहीं हुआ है, और जो मंदिर का जो, जो, जो भी मंदिर में होता है वो पॉलिटिकल पार्टी के हिसाब से नहीं, ये शास्त्रों के हिसाब से होता है। और सुधांशु जी बहुत ज्ञानी है शास्त्र के, तो जब मंदिर का अब तक कंप्लीशन, निर्माण कंप्लीट नहीं हुआ है, तो क्या जरूरी है आपको ये करना? ये शंकराचार्य जी पूछ रहे, क्या शंकराचार्य जी, चारों शंकराचार्य भी 80% भारतीयों के विरुद्ध है? ये बात तो नहीं है। दूसरी बात, सुधांशु जी, कोई पार्टी में अगर वो व्यक्ति एक बाईस जनवरी को नहीं जाए, मानो वो कहते तेईस जनवरी को जाए, चौबीस जनवरी को, पच्चीस जनवरी को जाए, तो भगवान राम तो कण कण और शन शन में मौजूद है, तो इसमें गलत क्या है? आप क्यों चाहते कि बाईस जनवरी को ही आए? पर आप इसके पहले ये बताएं कि जब शंकराचार्य कह रहे कि मंदिर का निर्माण का कार्य अब तक पूरा नहीं हुआ है, तो क्या जरूरी है? तो फिर भाजपा इसमें क्यों कह रही है कि नहीं इस वक्त ही करना है? तो ये पॉलिटिकल है आपका।
ठीक है, सुधांशु का जवाब, सुधांशु का जवाब जी। सुधांशु, सुधांशु, अधिकतर पॉलिटिकल पार्टियों का यह कहना है कि क्योंकि क्योंकि ये bjp का कार्यक्रम हो गया इसलिए हम इसमें नहीं जाएंगे।
आ, आ, बिल्कुल मैं जवाब देता हूं। देखिए देखिए, पहली बात तो मैं कह दूं, पुनः कह देता हूं, जो फुरफुरा शरीफ के गद्दी नशीं मौलवी मुकर्रम मुफ्ती और बारी के आगे सजदे करने वाले लोगों को आज शंकराचार्य की याद आई है, ये अपने आप में एक सुखद अनुभूति है। परंतु उसमें भी मैं बता दूं तहसीन भाई को, आप स्वामी निश्चलानंद जी का,
सर मैं आपको एक सेकंड इंटरप्ट करूं, एक सेकंड इंटरप्ट करूं, सॉरी, एक सेकंड
तहसीन अपनी टर्न में जी,
हाँ हाँ आप
सर, एक
तीस सेकंड दीजिए
करिए करिए, कोई बात नहीं, कर लेने दीजिए इनको, एक वाक्य बोल लेने दीजिए।
सेकंड, एक सेकंड, मैं किसी, मैं किसी भी मौलाना, नहीं, sorry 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 sorry, मैं किसी भी मौलाना साहब के सामने अपना सर नहीं झुकाता हूं। मैं जेन्युइनली कहता हूं, और मैं ये भी मानता हूं कि rahul gandhi ने muslim लीग के लिए कहा वो गलत था। अब आप बताइए शंकराचार्य जी के बारे में।
अच्छा हाँ, अब मैं बताता हूं। आ, पहली बार दिल्ली के शाही इमाम का फतवा अपने पक्ष में 1980 में इंदिरा गांधी ने जाकर जारी करवाया था।
जी सर।
और तहसीन भाई, आप युवा हैं, आपकी उम्र हमसे कम है इसलिए शायद आपको न याद हो, मगर हमें बचपन का याद है। 1987 की बोट क्लब की रैली पर इमाम बुखारी ने ऐलानिया कहा था कि ए राजीव गांधी सुन लो, तुम्हारी मां भी हमारे आगे झुककर ही हुकूमत करती रही और आइंदा अगर तुम्हें इस मुल्क पे हुकूमत करनी है तो हमारे आगे झुकना पड़ेगा। This is quoted in 1987 boat club rally. तो यह बात तो पहली बात ये स्पष्ट हो जाती है। दूसरा मैं कहना चाहता हूं कि इन लोगों के सामने समस्या यह है कि हम कभी नहीं क्लेम करते। अब स्वामी निश्चलानंद जी का बयान पूरा बताओ ना मेरे भाई, मैं दर्शकों से कहूंगा जाके देख लीजिए। उनसे मोदी जी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा प्रधानमंत्री मोदी जी की मैं इस बारे में प्रशंसा करता हूं कि कम से कम वो अपने को सनातनी हिंदू कहते हैं और जाकर वहां पर अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में जा रहे हैं, वरना अगर वो सेकुलर के चक्कर में पड़ते तो अयोध्या जाने से भी कतराते। अब ये पूरा वाक्य बोलिए ना, ठीक है, उन्होंने कुछ टेक्निकलिटी की बात कही है, उस टेक्निकलिटी के ऊपर डिस्कशन करने के लिए हम में से कोई अधिकृत नहीं है, क्योंकि शास्त्रों का जितना ज्ञान उनको होता उतना तो हमको नहीं है। परंतु जो राजनीतिक पक्ष आप कह रहे हैं, प्रधानमंत्री जी की उन्होंने स्पष्ट रूप से तारीफ की है, यह कहते हुए कि कम से कम उन्होंने यह साहस
आपने तो उनकी मानी ही नहीं।
जी।
दिखाया है। और जो उन्होंने कहा कि अगर सेकुलर के चक्कर में पड़ते तो नहीं जाते, तो दिख रहे हैं सेकुलर वाले राम से परहेज रखते हैं और इमाम साहब के आगे सजदा करते हैं।
जी जी, मैं आसिम वकार आपका रुख करता हूं। आपने जो आज मायावती पर बयान दिया जो कि आज की टॉप हेडलाइन में, उस विषय पर बाद में आऊंगा आसिम वकार, लेकिन अभी इस विषय पर आता हूं। क्या आपको लगता है कि अगर प्राण प्रतिष्ठा में न्योता मिला तो न्योता स्वीकार करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था? पॉइंट नंबर टू, क्या आपको लगता है कि खास तौर पर विपक्षी दल अपनी पॉलिटिकल रेलेवेंस को चैलेंज कर रहे हैं इससे? That's my question. Asim Waqar
देखिए, पहला सवाल आपने पूछा कि किसको जाना चाहिए किसको नहीं जाना चाहिए, ये ज़ाती मामला है। ये फैसला हर इंसान को खुद करने दीजिए कि कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा। मैं किसी को मशवरा देने वाला नहीं होता हूँ कोई भी। दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी किसी भी बात का कोई जवाब नहीं देती है। भारतीय जनता पार्टी से इतनी देर से ये लोग पूछ रहे हैं शंकराचार्य पे बोलिए, शंकराचार्य पे बोलिए। सुधांशु त्रिवेदी जी किसी बात पे बोलने पे तैयार नहीं है। और तीसरी बात, विपक्ष जो बड़े मुद्दे हैं उनको मुद्दा ही नहीं बना पा रहा है। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी तिल का ताड़ बनाती है, उस तरह से बहुत बड़े बड़े मुद्दों को भी विपक्ष भुना ही नहीं पाया। अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं, देखिए ram mandir बन रहा है, 22 तारीख को प्रधानमंत्री जी प्राण प्रतिष्ठा करेंगे तो करेंगे। इसमें ना वो हमारे कहने से रुकेंगे, ना आपके कहने से रुकेंगे, ना किसी शंकराचार्य के कहने से रुक रहे हैं। आप देश को ये तय कर लेने दीजिए कि देश के जो हिंदू हैं वो शंकराचार्य को अपना धार्मिक गुरु मानते हैं या मोदी जी को मानते हैं। भाई ये तो हिंदुओं को तय करना है कि शंकरा जी के साथ, शंकराचार्य जी के साथ खड़े हैं या मोदी जी के साथ खड़े हैं। धर्म बड़ा या bjp बड़ी, ये तो उनको तय कर लेने दीजिए। मैं एक जिक्र करना चाह रहा था आपसे।
जी।
मैं जो कह रहा हूं ना, विपक्ष मुद्दा नहीं बना पाता या कैश नहीं करा पाता। मैं एक डेट बता रहा हूं आपको, 23 दिसंबर सन 2022। ये बहुत बड़े एक लीडिंग अखबार की मैं खबर पढ़ रहा हूं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, अगर आप कहिएगा तो मैं नाम भी ले लूंगा अखबार का। 23 दिसंबर सन 2022 को एक अखबार में रिपोर्ट शाया हुई। वो रिपोर्ट ये थी कि लोकसभा में, भारत, भारत की लोकसभा में bjp के एक सांसद कार्तिकेय शर्मा के सवाल पर स्पेस मिनिस्टर जितेंद्र सिंह जी जवाब दे रहे थे और उन्होंने कहा कि राम सेतु के साक्ष्य नहीं मिले। उन्होंने कहा कि सैटेलाइट से देखने पर छिछले पानी में आइलैंड और चूना पत्थर तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इस बात का कोई पुख्ता सबूत नहीं है कि राम सेतु यही है। आप समझिएगा, bjp सरकार के मिनिस्टर, bjp की सरकार के मिनिस्टर अपनी ही सरकार में लोकसभा में बयान दे रहे हैं। और इससे पहले जो एक दौर चला था कि उस पर एक बहुत बड़े फिल्म स्टार साहब हैं, उन्होंने नाच कूद कर एक फिल्म बना दी।
बड़ी फिल्म बना दी अक्षय कुमार जी। अब मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं कि यह खबर क्यों दबाई गई और क्यों नहीं उठाई गई। भारतीय जनता पार्टी पहले तो साफ करे कि राम सेतु के सबूत थे या नहीं थे, और अगर अभी नहीं थे तो पहले कैसे थे, और अगर पहले भी नहीं थे और अभी भी नहीं थे तो bjp ने पहले झूठ बोला था या अब झूठ बोल रही है। दूसरी बात, आपने असद ओवैसी साहब के बारे में कहा, असद ओवैसी साहब ने किसी तरह की कोई गलत बात नहीं कही है। देश नहीं पूरी दुनिया का मुसलमान दुखी है बाबरी मस्जिद के जो 6 दिसंबर को हुआ, और उससे ज्यादा दुखी है जब फैसला आया। फैसला हम सब ने माना, किसी ने सर्वोच्च न्यायालय के फैसले पर कोई टिप्पणी नहीं की, ना हम उसका किसी तरह से सर्वोच्च न्यायालय का विरोध कर रहे हैं, लेकिन तकलीफ तो है हमको।
जी। जी जी जी। जी आसिम वकार,
और जिस और सुनिए, जिस मुसलमान को तकलीफ नहीं है, जिस मुसलमान को तकलीफ नहीं है वो दिल से और जहन से मुसलमान ही नहीं है। कौन सा ऐसा मुसलमान होगा जिसको अपनी मस्जिद के शहीद होने का
अब ये भड़काने का काम है ना, जब आप कह रहे हैं कि जिसको तकलीफ नहीं है वो दिल से और जहन से मुसलमान ही नहीं है, ये तो भड़काने का काम है। अब तहसीन पूनावाला मुसलमान नहीं है क्या दिल और जहन से?
नहीं, इनको भी तकलीफ होगी सर, तकलीफ है। तकलीफ होना अलग बात होती है और सड़क पर खड़े होकर विरोध करना अलग बात होती है। हम किसी से ये नहीं कह रहे हैं कि आप विरोध कीजिए, लेकिन हमारी तकलीफ को समझिए आप। आपने बदरुद्दीन अजमल साहब के बयान के बारे में कहा कि उन्होंने कहा है कि 20 से 26 तक कोई सफर ना करे मुसलमान। प्रधानमंत्री जी गारंटी लें, गृह मंत्री जी गारंटी लें सुरक्षा की कि सफर करने पर मुसलमानों के साथ कोई हादसा पेश नहीं आएगा।
ये तो डराना है, भड़काना है, ये तो सब कुछ है। इसलिए मेरा निवेदन है कि राष्ट्रीय टेलीविजन पे तो ये मत करिए, ये मैसेज यही जाएगा इसका। Okay, Sudhanshu Trivedi wants to reply. Okay Sudhanshu.
मैं प्रधान मैं प्रधानमंत्री जी से मैं प्रधानमंत्री जी से गुजारिश कर रहा हूं, आप उसको डराना धमकाना बता रहे हैं।
नहीं, ये तो जब कुछ हुआ ही नहीं है, मतलब ये तो ये बात है जैसे महबूबा मुफ्ती कहती थी कि 370 के बाद फलाना हो जाएगा, ढमकाना हो जाएगा, ये that's the point. Okay Sudhanshu Trivedi, okay hold on. Asim Waqar, Asim ji, Asim ji
सुनिए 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 सर,
आ, देखिए मैं करोड़ों दर्शकों
आपने अपनी लंबी बातों को
एक लाइन में
से कहूंगा,
रखा। आसिम जी, आसिम, आसिम आपने बात को रखा, सुधांशु का रिप्लाई जरूरी
एक, एक लाइन में बोल रहा हूं, एक लाइन, एक लाइन नहीं, एक लाइन, सिर्फ एक
अरे अब आसिम
हो जाता है।
लाइन
सुधांशु त्रिवेदी,
वकार साहब अब काफी लंबा तकरीर कर लिया आप।
सर, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन।
सुधांशु त्रिवेदी
आ, देखिए, अच्छा बोलिए, एक लाइन बोलिए, बोलिए।
सुधांशु भाई से खाली इतना पूछ लीजिए कि इनके मिनिस्टर ने जो राम सेतु को बयान दिया है उससे ये सहमत हैं या नहीं है?
ठीक है, उस पर वो जवाब दे चुके हैं। ओके सुधांशु,
आ, देखिए पहले मैं करोड़ों दर्शकों से कहूंगा, देखिए एक और सेकुलरिज्म का चेहरा आया है। पार्टी का नाम है ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुसलमीन।
और वो सेकुलरिज्म पे भाषण नहीं दे रही है, हिंदू धर्म पे भाषण दे रही है, वो शंकराचार्य पर टिप्पणी कर रही और वो सेकुलर है। देखिए एक और चेहरा सामने आ रहा है, जबकि मैंने किसी भी चीज का से बचने का प्रयास नहीं किया, सीधा सीधा जवाब दिया है। परंतु यहां पर मैं एक बात पहले राजनीतिक कहना चाहूंगा। जानते हैं असीम वकार ऐसा क्यों बोल रहे हैं? अभी जो सारा प्रकरण हुआ है उसमें लीड किसने ली है? ओवैसी ने ली है ना। पहले ओवैसी खुल के खड़े हुए मंदिर के खिलाफ, फिर क्या हुआ कि ये बाकी सब जो muslim वोटों के अलंबरदार, झंडा बरदार, फर्मा बरदार थे, इनमें खलबली हो गई। ऐसा ना हो कि ओवैसी सारी दाल गटागट पी जाए। तो अब ये लोग फोर्स हुए कि भाई हम भी नहीं जाएंगे ताकि वो 20% में कोई दूसरा बंटवारा न करने पाए। यद्यपि मेरा मानना है 20% में कोई ऐसी बात नहीं, केवल कट्टरपंथी वोटों में बंटवारा न करने पाए। अब देखिए उसके बाद तो अब देखिए असीम वकार साहब की हिम्मत बढ़ गई ना। अब वो कहने लगे वो गारंटी लें कि उनके साथ ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, यानी उन्होंने कह दिया जिसके जो साथ में है वो मुसलमान ही नहीं है। तो असीम वकार साहब इसका मीनिंग ये निकला कि जो हिंदू धर्म का चोंगा ओढ़ के खड़े हुए हैं स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे लोग, वो दिल से क्या है? अगर आप कह रहे हैं कि जो मुसलमान है अगर उसके दिल में दर्द नहीं है तो वो क्या है? तो इनकी मीनिंग से अपने आप निकल गया कि जिनके दिलों में दर्द है वो क्या है। वो बात इनकी बात से बिल्कुल साफ हो गई। अब राम सेतु पे जवाब देता हूं जनाब। पहली बात, कार्तिकेय शर्मा भाजपा के नहीं, इंडिपेंडेंट MP हैं, आपको पता होना चाहिए, वो हरियाणा से हैं। और आपने कौन से सवाल की बात कही है भाई? मैं तो राज्यसभा में था, मुझे ऐसा कोई ध्यान नहीं, अगर है तो आप बता दीजिए। पर एक बात बताना चाहता हूं, एक दौर था जब कहा जाता था राम सेतु नाम की कोई चीज ही नहीं थी, पर जो आपने कहा सैटेलाइट पिक्चर ने दिखाया था, 80 के दशक में नासा की सैटेलाइट पिक्चर ने छियासी सत्तासी में राम सेतु दिखाया था। और सुनिए, हमें बचपन में पढ़ाया जाता था ना, संगम जो है गंगा जमुना और माइथोलॉजिकल सरस्वती पे है, उसका ट्रैक भी सैटेलाइट ने दिखाया था।
जी जी
ram mandir के अंदर radar mapping, ground penetrating radar ने दिखाया था। इसीलिए इतने डर गए हैं कि काशी विश्वनाथ में कोर्ट में गए हैं कि रेडार से भी ना आए। चिंता मत करिए, टेक्नोलॉजी जो जो आती जाएगी सारी बातें साफ होती चली जाएंगी। मगर मैं राजनीतिक तौर पर यह कहना चाहूंगा कि जो कुछ किया इन दलों ने, उन्होंने ओवैसी की पार्टी की विक्ट्री कर दी है, उनको लीड दे दी है, और अब एमआईएम हो गई है लीडर और ये हो गए फॉलोअर।
ठीक है, जी जी जी। तो आपने असीम वकार, असीम वकार, आपने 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 कहा कि जिनको दर्द है, जिनको जिनको दर्द नहीं है वो मुसलमान नहीं है, तो फिर पलट के सवाल आएगा जिनको खुशी नहीं है क्या वो हिंदू नहीं है? सवाल आएगा फिर ये।
नहीं, बिल्कुल आप सवाल कीजिए, बिल्कुल सवाल कीजिए। मैं तो देखिए, भारतीय जनता पार्टी को 2019 के चुनाव में 37.45% वोट मिले और एनडीए को मिले हैं 45%। 45% एनडीए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को वोट मिला तो 55% विरोध में पड़ा है सर।
ऐसा नहीं है कि 55 परसेंट जो लोग हैं जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी के विरोध में वोट दिया है वो भारत के नागरिक ही नहीं है, या भारत के सिर्फ वही नागरिक माने जाएंगे जो bjp को वोट करते हैं, या bjp को जो वोट करते हैं वही हिंदू हैं, बाकी हिंदू नहीं माने जाएंगे।
जी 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 जी
सर बहुत से लोग ऐसे हैं जो भारतीय,
नहीं, आपने तो खुद ही लाइन, आपने तो खुद ही लाइन बड़ी कर दी ना आसिम वकार, आपने तो खुद ही लाइन बड़ी कर दी ना। आपने तो बोला कि जिसको दुख नहीं है वो मुसलमान ही नहीं है, तो सवाल दूसरी तरफ से आएगा जिसको खुशी नहीं है क्या वो हिंदू नहीं है? क्या क्या mallikarjun kharge को खुशी नहीं हो रही है?
मैं कर,
क्या अखिलेश जी को खुशी नहीं हो रही है? बताइए क्या करिएगा इसमें? क्या सोनिया जी को खुशी नहीं हो रही है?
नहीं नहीं देखिए, नहीं नहीं देखिए देखिए बात देखिए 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 मैं बताऊं आपसे, मैं नहीं कहना चाह रहा था, देश में ऐसा नहीं है कि सारे दलितों को आप हिंदू बना देंगे। जो दलित हैं वो अपने को दलित कहते हैं, जो द्रविड़ हैं वो द्रविड़ हैं सर।
मुझे मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा, मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा, लेकिन सुधांशु त्रिवेदी आपका मैं ब्रेक के बाद जवाब लूंगा, लेकिन ट्वीट देख लेता हूं मोटोरोला के फोन से। राधे मोहन लिख रहे हैं, क्या प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण ठुकराकर विपक्ष ने बहुत गलत किया है? ये वो ट्वीट कर रहे हैं, राधे मोहन लिख रहे हैं, ये ट्वीट पढ़ रहा हूं मैं मोटोरोला के फोन से, रुकूंगा एक अंतराल के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। वीएचपी ने एक बड़ा बयान दिया है, अखिलेश को जवाब दिया है। विश्व हिंदू परिषद ने आलोक कुमार बोला है, गोली कांड को भुलाकर हमने निमंत्रण भेजा था, यानी जो कार सेवकों पर गोली चलाई थी, सब सपा की सरकार थी, उस गोली कांड को भुलाकर हमने समर्थन भेजा था। किसी का को ना जानने वाला तर्क गलत है। अखिलेश जी कार्यक्रम में आए, फिर बोली है वीएचपी के अखिलेश जी कार्यक्रम में आए, वीएचपी का akhilesh yadav को जवाब है ये। मैं रुख करता हूं रोहित का, मेरे साथ आरएलडी के हैं, गठबंधन में है सपा के साथ। वीएचपी कह रही है कि गोली कांड, जो गोली चलवाई थी कार सेवकों को, उसे भुलाकर हमने निमंत्रण भेजा था। क्या आपको लगता नहीं है कि स्वीकार कर लेना चाहिए था? और यह तर्क, मैं किसी को जानता ही नहीं तो निमंत्रण कैसे स्वीकार करूं, क्या आपको लगता नहीं? इस पर सवाल है। रोहित।
अमीश जी धन्यवाद, आपने मुझे अपने शो में बुलाया और आपका शो है, आपने मुझे बुलाया तो 40 मिनट बाद आपने मुझे बोलने का मौका दिया। इसमें आपने भाजपा प्रवक्ता को चार बार बोलने का मौका दिया, परंतु मुझको 40 मिनट बाद दिया क्योंकि आपका शो है तो आप जो चाहे वो कर सकते हैं। बस ऐसे ही ये 22 तारीख वाला जो कार्यक्रम है ये भारतीय जनता पार्टी का व्यक्तिगत इवेंट है और भारतीय जनता पार्टी जो चाहे वो करे। अब मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि जो व्यक्ति ram mandir के दर्शन करने 22 तारीख को नहीं जाएगा, क्या वो सनातनी नहीं रहेगा? या मुझे सनातन का ठेका लेने वाले भारतीय जनता पार्टी वाले ये बता दें कि कौन सी ऐसी व्यवस्था है सनातन धर्म के अंदर कि मंदिर ना जाने पे आप मुझे सनातन विरोधी कह देंगे, या कौन सी ऐसी आ, आ, मंत्र है जिससे आप मुझे सनातन से निकाल देंगे। अब तो शंकराचार्य जी भी नहीं जा रहे, चार चार शंकराचार्य जी नहीं आ रहे, उनसे बड़ा सनातनी तो कोई हो ही नहीं सकता, उनसे बड़ा सनातन का रक्षक कोई नहीं हो सकता? जब वो नहीं जा रहे और वो बाद में जाएंगे तो उनको उनको आप उनसे बड़े हो गए क्या आप, जो आप ये कह रहे हैं कि साहब जो 22 तारीख को नहीं जा रहा वो सनातन विरोधी हो गया? तो स्थिति ये है कि भारतीय जनता पार्टी अपना प्राइवेट इवेंट करेगी और मैं सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट करता हूं कि 22 तारीख को कैमरामैन हटा दीजिए आप उस इवेंट से। उसके बाद मैं देखना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के कौन-कौन नेता वहां पे जाते हैं। मंदिर के अंदर सबसे पहले प्रवेश कैमरामैन करेंगे या वहां पे प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए जो भी पुजारी या जो भी जा रहे हैं वो करेंगे प्रवेश? मुझे इसका जवाब चाहिए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से। खैर, दूसरी बात अभी पता चला, आपने बताया, पढ़ा अभी आपने कि वीएचपी कह रही है कि हमने गोलीकांड को भुला दिया। बिल्कुल भुला दिया वीएचपी ने गोलीकांड को, तभी तो आज भारतीय जनता पार्टी में उन नेताओं को भी न्योता मिला है जो उस समय समाजवादी पार्टी में थे जब गोलीकांड हुआ था। तो तो डेफिनेटली, क्योंकि जब वो समाजवादी पार्टी में थे तो डेफिनेटली मैं तो ये मानता हूं कि अगर अगर आपको इतना दर्द है,
जैसे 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 किसको निमंत्रण मिला है बताइए, जैसे किसको निमंत्रण मिला है bjp में जो उस समय सपा में थे, जिन्होंने गोली चलवाई थी, नाम लीजिए,
एसपी बघेल, एसपी बघेल जी, जो कि बताया तो मैंने, एसपी बघेल, एसपी बघेल भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, मंत्री हैं।
उन्हें निमंत्रण मिला है आपकी राय में?
अब मुझे, मैं दो बार बोल चुका हूं एसपी बघेल जी, है ना, तो उनको निमंत्रण मिला है ना।
निमंत्रण मिला है एसपी बघेल को?
वो जिस समय गोलीकांड हुआ था उस समय समाजवादी पार्टी के नेता थे ना, कि भारतीय जनता पार्टी के नेता थे?
नहीं, एसपी बघेल को निमंत्रण मिला है?
तो समाजवादी पार्टी के नेता थे तो वो भी उतने ही उत, उतने ही उतन
ओके ओके ओके, सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, नहीं, आपकी आपको आपको जानकारी मिल गई एसपी बघेल को निमंत्रण मिल गया है, मेरी जानकारी में उनको निमंत्रण शायद नहीं मिला है।
नहीं नहीं एक मिनट अमीश जी, अब 40 मिनट बाद आए हो, मैं बिल्कुल मानता हूं कि आपका शो है, आप मुझे कितनी देर बोलने दोगे, आपका हक है।
नहीं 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 नहीं, आपने अपनी बात को रखा, डेढ़ मिनट, पौने दो मिनट।
नहीं नहीं मिला है, मिला है, मिला।
ओके सुधांशु त्रिवेदी, मेक your point.
आ, पहले तो मैं इनको स्पष्ट कर दूं जनाब, चार लोग हैं तो चारों के सवाल भी हम ही से हैं, और ये चार तो आप लोग तो गठबंधन वाले हैं, एक दूसरे को दिए गए समय को गवारा नहीं कर पा रहे हैं, सीटें कैसे गवारा करेंगे ये देखने की बात होती है।
असीम वकार जी कह रहे हैं विपक्ष मुद्दे सही से नहीं उठाता, तो मुझे तो लगा आप असीम वकार जी सत्ता में ही होंगे।
दूसरी बात, आपने कहा एसपी सिंह,
सुधांशु जी,
हाँ तो ठीक है, इसका मतलब आपको लग तो ठीक है, मतलब इनका एलिगेशन हो गया
असीम वकार कह रहे हैं विपक्ष मुद्दे सही से नहीं उठाता, मुझे
नहीं,
विपक्ष की तरफ कि
लगा था
आप असीम वकार,
वो मुद्दे नहीं
वो विपक्ष में है,
नहीं नहीं, रोहित
सही उठा रहे थे, असीम
पर वो विपक्ष
रोहित अग्रवाल,
वकार सही
को अगर कोस रहे हैं
अगर आपको असीम वकार
नहीं उठा रहे थे, विवेक
तो सत्ता में ही तो होंगे वो।
से बात करिए तो मैं असीम वकार से आपकी डायरेक्टली बात करा दूंगा, लेकिन अभी सुधांशु जी आपकी बात का जवाब दे रहे हैं क्योंकि आपने bjp से तीन चार सवाल
नहीं सही उठा रहे थे, तहसीन भाई नहीं उठा रहे थे, ठीक।
नहीं नहीं, मैं तो किसी से भी
पूछे।
हाँ आप देखिए, मैं कहना चाहता हूं मान्यवर, एसपी सिंह बघेल को निमंत्रण
बात कर सकता हूं, मैं तो लोकतंत्र के अंदर ये मेरी अभिव्यक्ति की आजादी है, मैं बिल्कुल सबसे बात कर सकता
अरे
आया है, ये आपको
हूं।
पर शांत रहिए ना, अपनी बटन पे बोलिए सुधांशु।
कहां से जानकारी है? किसी भी मंत्री या सांसद को सबको निमंत्रण नहीं दिया गया। दूसरा, निमंत्रण देना ट्रस्ट का काम है, निमंत्रण का किसी राजनीतिक दल से कोई मतलब नहीं है। आलोक कुमार जी ने उस संदर्भ में कहा कि हमने उस विषय को भुलाकर भी यह करने की का साहस किया, मगर साफ दिख गया कि आप उसी दौर में पड़े थे और आप तो आरएलडी के प्रतिनिधि हैं जनाब। उस दौर में आपको याद है कि मुलायम सिंह की सरकार तो bjp के सपोर्ट पे थी, तब तो आप और मुलायम सिंह, समाजवादी पार्टी की अस्तित्व नहीं था जनाब, जनता दल था, वीपी सिंह का जनता दल था, 180 एमएलए थे 425 की विधानसभा में, छप्पन भाजपा के थे, उनके सपोर्ट पे टिके थे। गोलीकांड के समय जब आडवाणी जी का रथ रोका था, हम लोगों ने उस समय समर्थन विड्रॉ कर लिया था और आप शायद भूल गए, मुख्यमंत्री तो बनना था चौधरी अजीत सिंह जी को, पर उस समय वीपी सिंह के साथ मिल गए थे मुलायम सिंह जी, क्योंकि उनको लगता था वीपी सिंह को कि अगर अजीत सिंह को मुख्यमंत्री बना दिया तो चौधरी चरण सिंह की लीगेसी है, इसका इनका कदम उससे बड़ा हो जाएगा। तो उन्होंने कहा मुलायम सिंह को बना देते हैं, इनको ये तो मेरे कंट्रोल में रहेंगे। पर बाद में गुरु गुड़े रहे, चेला शक्कर हो गए, वो उनसे आगे निकल गए। तो साहब उस जमाने की भी राजनीति हम लोगों को पता है, यदि आप उस दौर में जाते हैं तो अगर सबसे बड़ा धोखा किसी के साथ हुआ था तो चौधरी अजीत सिंह के साथ हुआ था। मगर आज अफसोस और हालात का का मारापन देखिए कि आप उनकी समर्थन करने को विवश हैं। परंतु मैं एक बार पुनः कह रहा हूं, हम फिर भी किसी से बैर नहीं मानते। आलोक कुमार जी ने जो कहा है तो मैं रामचरितमानस की चौपाई कोट करता हूं, जो भगवान राम के राम राज्य के लिए कही गई, बैर न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता कोई। और मैं ये भी, यानी हम किसी से बैर नहीं, किसी से विषमता नहीं। और जिन लोगों को आपत्ति है कि मोदी जी क्यों जा रहे हैं, तो सोमनाथ का उद्घाटन किसने किया था? तो सरदार पटेल ने ही सारा इनिशिएटिव लिया था। पर नेहरू सोमनाथ जी के समय में गए थे और न नेहरू जी के वंशज आज जा रहे हैं। यानी जहां वो 75 साल पहले खड़े थे वहीं खड़े हैं। और आज एक संयोग देखिए कि पटेल जी की धरती से उठकर एक व्यक्ति आया है जो पटेल जी उस समय थे, मोदी जी आज खड़े हैं। यानी पटेल जी की विरासत के साथ हम खड़े हैं और नेहरू परिवार अपनी विरासत के साथ खड़ा है। तो देश की जनता को बहुत साफ पता है, दूध का दूध पानी का पानी है कि कौन किसके साथ खड़ा हुआ है। मगर अभी देखिए एक और मजेदार, अभी देखिए असीम वकार साहब ने कुछ और बोलेंगे, अभी कुछ और बोलेंगे या और फिरकी मारेंगे, क्योंकि अब देखिए दो लोग ऐसे बैठे हैं, अब विवेक जी बैठे हैं, इनकी पार्टी कोई नहीं है, इनको तो बस पी ना पाओ तो ढरका दो।
ठीक है, ठीक।
असीम वकार जी का एक आध सांसद है, उनको भी लगता पी ना पाओ तो ढरका दो। तो यहां ज्यादातर वो लोग बैठे हैं जो पी ना पाओ तो ढरका देने वाले हैं। अब उस ढरकने के दौर में कांग्रेस अपना पानी कितना संभाल के रख पाएगी, समाजवादी पार्टी कितना संभाल के रख पाएगी कि वो ढरकने ना पाए, ये देखने की बात होगी।
नहीं नहीं, एक स्टेज पे आप, आपका इससे बुरा हाल था एक स्टेज पर। हाँ।
जी जी जी, तहसीन पूनावाला कुछ ऐड करना चाह रहे हैं।
नहीं, मैं एक बात नहीं समझ पा रहा हूं सुधांशु जी की
तहसीन पूनावाला,
मैं एक लाइन मैं एक लाइन ऐड करते फिर आप फिर मैं सपा मैं एक लाइन मैं मैं एक लाइन ऐड कर देता
कि सुधांशु जी को इतिहास खोदने में कितना आनंद आता है और हमेशा इतिहास
एक सेकंड, रोहित रोहित रोहित
हूँ।
में ही रहने में क्यों आनंद आता है?
शांत, तहसीन पूनावाला कुछ ऐड करना चाह रहे हैं।
मैं एक ही लाइन ऐड करता हूँ, फिर रोहित भाई आप बोल दीजिए। मैं मैं अधिकतर तो वकार जी से इत्तेफाक नहीं रखता हूँ, लेकिन जो उन्होंने राम सेतु की बात की, यही बात मैं उठाने वाला था। डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने पार्लियामेंट में जवाब देते हुए सैटेलाइट का जो उन्होंने बताया कहा, लेकिन उसके अलावा भी माननीय सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान चीफ जस्टिस के सामने, जस्टिस चंद्रचूड़ के सामने तीन बार वर्तमान सरकार से, मौजूदा सरकार से पूछा गया है, आप जो प्रीवियस एफिडेविट है उस पर कायम है या चेंज कर रहे हैं?
जी।
और सुब्रमण्यम स्वामी जी ने कहा है कि, आ, कि इसको नेशनल हेरिटेज डिक्लेयर करना चाहिए राम सेतु को। वर्तमान सरकार ने आज तक तीन बार के बावजूद इस पर कोई फैसला नहीं किया। अब फरवरी की तारीख मांग रहे। और मां सीता, मां सीता जिनका जन्म हुआ है, वो जन्म स्थान को मिथिकल बनाने वाले महेश शर्मा जी, और वहां पे मां सीता के मंदिर का निर्माण करने पर कोई इनका स्टैंड नहीं है।
ठीक, जी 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 जी, संक्षेप में, संक्षेप में, टाइम टाइम लिमिट को फॉलो, टाइम लिमिट को फॉलो करें।
जी बस।
ओके सुधांशु 30 सेकंड में जवाब, देन असीम वकार।
देखिए, पहली बात मैं बहुत स्पष्ट कर दूं जनाब, वो जो एफिडेविट congress ने दिया था वो तो जब भाजपा ने विरोध किया था तुरंत विड्रॉ कर लिया था दो दिन में भाई। वो एफिडेविट अभी कहां स्टैंड कर रहा है? और दूसरी बात मैं कह दूं जनाब, जो आप कह रहे हैं Jitendra Singh ji science and technology मंत्री हैं, तो वो सिर्फ सैटेलाइट के बारे में बोल सकते हैं, कोई सांस्कृतिक धरोहर है इसके बारे में बोलेगा सांस्कृतिक मंत्री भाई।
जी
इतना नहीं आप लोगों को समझ में आता है।
जी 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 मैं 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 रोहित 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 कुछ ऐड करना चाह रोहित
साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला केवल सैटेलाइट इमेज के बारे में बोलेगा, वो उसका डोमेन ही नहीं है,
तो तो
रोहित
वो डोमेन बोलेगा
तो स्ट्रक्चर
आप आप असीम वकार से
कल्चर मिनिस्टर।
है या नहीं है?
क्या पूछ रहे थे? रोहित रोहित असीम वकार, अच्छा असीम वकार से क्या पूछ रहे थे रोहित अग्रवाल आप 20 सेकंड में असीम वकार से
तो स्ट्रक्चर है या नहीं है? आपका स्टैंड क्या है?
नहीं नहीं, हाँ, नहीं नहीं, मैं असीम वकार साहब से ये पूछ, हाँ हाँ बिल्कुल, मैं अमीश जी, मैं असीम वकार साहब से ये पूछना चाह रहा था कि आपने कहा कि विपक्ष मुद्दे सही से नहीं उठा पाता है, तो आप कब सत्ता में आए ये जनता को बताइए, क्योंकि हम तो यही समझ रहे थे कि आप विपक्ष में हैं, परंतु आप, आप कह रहे हो कि विपक्ष ऐसे मुद्दे नहीं उठाता, तो मुझे तो लगता है विपक्ष का पार्ट है तो मुद्दे तो उठाने की जिम्मेदारी आपकी
क्या पूछ रहे थे?
congress के साथ मिलकर अविभाजित आंध्र प्रदेश में।
भी है, तो आप क्यों नहीं मुद्दे उठाते हैं? आपका कौन सा पैक्ट हो गया भारतीय जनता पार्टी के साथ?
ओके असीम वकार जवाब, असीम वकार जवाब।
देखिए, मैं इतना खाली कहना चाहता हूं रोहित साहब को कि उड़ता तीर मत पकड़ा कीजिए।
असीम वकार साहब, इतिहास में मत जाइएगा अब, आप वर्तमान में बात करिएगा, क्योंकि सुधांशु भाई इतिहास काफी बता चुके हैं अभी।
सुनिए सुनिए सुनिए, अरे सुनिए तो,
हाँ
सुनिए तो, उड़ता तीर मत पकड़ा कीजिए।
हाँ,
जाट आपकी पार्टी का जो वोटर है वो समाजवादी पार्टी को वोट ही नहीं देता है। समाजवादी पार्टी की साइकिल के कैंडिडेट जहां जहां थे वहां जाटों ने bjp को वोट किया है,
अरे पता नहीं आप कहां कहां से लॉजिक लेके आते हो भाई साहब। ये आरएसएस कार्यालय से जो छपी हुई आप प्रतिलिपियां पढ़ते हो ना, इसको बंद कर दो असीम भाई, ये बंद कर दो ये प्रतिलिपियां पढ़नी।
वो bjp को वोट किया है। और आपके जो नौ विधायक हैं, अरे सुनो, बात तो
रोहित रोहित रोहित
देखो आपने आज खुद
सुनो मेरी,
उन्होंने आपके बीच में नहीं बोला, ये
डिबेट के अंदर एक्सेप्ट किया है
अरे मेरी बात तो
ये
कि आप सत्ता के
सुनो,
शिष्टाचार नहीं है, वो आपके बीच में नहीं बोले, असीम वकार को बोलने दीजिए।
पार्ट हैं।
मेरी बात तो सुन लो। उड़ता तीर मत पकड़ा करो, तुमने उड़ता तीर पकड़ लिया। जाटों ने bjp को वोट किया और जाटों की टेंडेंसी ये है कि जहां पर हैंडपंप है वहां तो दे देंगे, वो मुसलमान का वोट ले भी लेंगे, लेकिन जहां साइकिल और पंजा होगा वहां टोटल जाट bjp में जाता है।
और हो सकता हो कि उत्तर में जो विधानसभा चुनाव हुआ था तो उसमें रोहित अग्रवाल का वोट भी bjp को गया हो।
जी भारत,
आसिम वकार की गारंटी है कभी bjp में नहीं जाएंगे, और तुम लोग की गारंटी है कि तुम कभी bjp में जा सकते हो।
अरे असीम वकार साहब, आप शायद भूल गए कि एआईएमआईएम ने आपको टिकट दिया था उत्तर से, और वहां से आपने टिकट में पर्चा भरने वाले दिन आप अस्पताल में भर्ती हो गए थे।
और मैं इतना बोल रहा हूं, अरे सुनो मेरी बात सुनो, पूरी बात तो सुन लो, मेरी पूरी बात तो सुन लो, अरे मेरी बात तो सुन लो पूरी,
चंदा लेने के बाद, वो चंदा
पर्सनल अटैक नहीं,
मेरी बात,
चंदा जमा करने के बाद आप अस्पताल में भर्ती हो गए थे और वो चंदा अभी तक वापस नहीं किया आपने। आप शायद भूल गए एआईएमआईएम ने
नहीं देखिए मेरे मेरे को लगता है
अरे मेरी बात तो
आपको उम्मीदवार बनाया था
पर्सनल अटैक नहीं।
सुन लो,
लखनऊ से, और चंदा बटोरने के बाद आप आप अस्पताल में भर्ती हो गए थे पर्चा भरने की बजाय। मैंने कहा याद दिला दूं क्योंकि आप बहुत याद दिलाते हो ना, आदत है।
चलो बोल लो फिर तुम्हें जवाब दूं,
देखिए भारतीय जनता पार्टी की आदत है
बात तो
अच्छा ठीक है, जवाब
इतिहास याद
सुनो पहले पूरी,
चले अब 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 असीम का रोहित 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 रोहित, अभी आप बोल रहे थे कि मुझे मुझे एक भी बारी बोलने का, अब आपने पांच बारी बोल लिया, अब दूसरे व्यक्ति को भी चांस देंगे ना अपने जवाब देने का लिए।
दिलाना, आपकी आदत है इतिहास याद दिलाना, क्योंकि आप उन्हीं की कक्षा में पढ़ते हो। समस्या यह है कि आप उन्हीं की कक्षा में पढ़ते हो।
That's a fundamental, ओके, शिष्टाचार यही कहता है।
अरे मेरी बात तो सुन लो। जो सर अमीश भाई एक लाइन बोल रहा हूं, अमीश भाई एक लाइन बोल रहा हूं, जिस जिसने कभी भी जिसकी पार्टी और जिसके नेता ने कभी भी bjp से हाथ मिलाया है उसके मुंह पर तू, और जिस नेता ने bjp से, जिसके नेता
जी आसिम वकार, जी आसिम जी,
और जिसने पर्दे के पीछे
ने bjp से हाथ मिलाया उसके नेता पर भी
ये
जिसने पर्दे के
थू।
ये सब नहीं, ये सब नहीं,
पीछे सूटकेस लिया हो भारतीय जनता पार्टी से, उसके मुंह पे थू।
अरे बोलो एक बार, एक बार बोलो ना मुंह
ये सब नहीं, ये सब नहीं,
जिसने पर्दे के पीछे
से,
ये सब नहीं।
से सूटकेस लिया हो भारतीय जनता पार्टी के लिए, और भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी से भारतीय जनता पार्टी से पैक करके, पर्दे के पीछे पैक करके सूटकेस लेके अपनी पार्टी जो चलाता हो, उसके मुंह पे थू,
अरे मुंह से बोलो ना एक बार। जो bjp के साथ रहकर मंत्री बना, जो bjp के साथ रहकर मंत्री बना उस पर थू,
अरे क्यों क्यों
हवा आड़ी हो
उसके मुंह पे
ये सब हम
गई,
थू।
कर रहे हैं? एक सेकंड रुकिए
जो
निकल पड़े।
रुकिए, ये सब ये सब ये सब ये सब,
भारतीय, जो अपने मुसलमान भाइयों के साथ धोखा करता हो और मुसलमान वोटरों का सौदा करके भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पार्टी के साथ पैक करता हो, उसके मुंह पे
अरे एक सेकंड एक सेकंड, रोहित अग्रवाल शांत शांत,
मैं तो मुसलमानों
थू।
अरे एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
से कह रहा हूं, मैं तो मुसलमानों से यह कह रहा हूं कि जहां भी, जहां भी आरएलडी का कैंडिडेट हो उसको वोट ही मत दो, ये गद्दार है, मुसलमानों गद्दार हैं ये।
आसिम वकार लास्ट टेन सेकंड।
जहां भी आरएलडी कैंडिडेट हो वहां बिल्कुल वोट मत दो।
अरे भाई, तेलंगाना में वोट, मुसलमानों ने आपको वोट नहीं दिया।
congress को दे दो, सपा को दे दो, बीएसपी को दे दो, लेकिन अगर आरएलडी कैंडिडेट, मुसलमानों जाग जाओ, ये तुम्हारे कभी वफादार नहीं है,
अरे अरे असीम भाई, तेलंगाना में मुसलमानों ने आपको वोट नहीं दिया, आप शायद भूल गए हैं। तेलंगाना में आपकी सरकार नहीं रही, तेलंगाना में आपको मुसलमानों ने नकार दिया और
अरे ठीक है ना, किसी के कहने से
ये तुम्हारे कभी
बता दिया
वोट बढ़ रहा है ना
वफादार नहीं है।
कि आप भारतीय
बिगड़ रहा है,
मैं
जनता पार्टी के
लेकिन लेकिन लेकिन
इसके अलावा और कुछ नहीं
एजेंट हो।
लेकिन लेकिन लेकिन
बोलना चाहता। Thank you so much.
आप भारतीय जनता पार्टी के एजेंट हो, ये तेलंगाना के मुसलमानों ने आपको बता दिया।
लेकिन विवेक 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 परेशान हो गए हैं ये गतिविधि को देखकर। विवेक पंद्रह सेकंड, विवेक पंद्रह सेकंड, पंद्रह सेकंड।
उसके आगे पार्टी नहीं है ना, तेलंगाना में ही पार्टी है ना।
आप रोहित अग्रवाल को ऑडियो डाउन करिए, ये अनफेयर है भाई। ओके विवेक जी, रोहित जी शांत, विवेक
जी देखिए, जी जी देखिए, सुधांशु त्रिवेदी जो भी कह रहे हैं तो मैं इनको रिमाइंड करा दूं, एक तो एक समय था जब इनकी दो सीटें थी, दो ही मेंबर पार्लियामेंट था, और एक ऐसा भी समय था जब वाजपेयी जी की दोनों किडनियां खराब थी और राजीव गांधी जी ने उनको सम्मान देते हुए यूनाइटेड स्टेट्स भेज करके इलाज करवाया।
जी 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 जी,
और वो भी एक, एक दिन था जब प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव थे और रिस्पेक्ट दे करके वाजपेयी जी को यूनाइटेड नेशंस भेजा गया।
okay Sudhanshu final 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 take, Sudhanshu final take, Sudhanshu final take,
तो जो देश का पॉलिटिकल कल्चर है, पहले सुधांशु त्रिवेदी उसको समझ लें, हाँ उसको समझ लें पहले।
Sudhanshu ten second, ten second.
एक मिनट, एक मिनट,
पता नहीं ये क्या समझाने का प्रयास कर रहे हैं साहब। अगर अटल जी विदेश के दौरे पे थे तो कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर सरकारी डेलीगेशन में विदेश के दौरे पे होता है तो ये नियमानुसार है कि उसकी भी तबीयत खराब होगी तो सारा खर्चा सरकार उठाएगी।
सम्मान की है अपोजिशन के, बात उस कल्चर की है जो इस देश का है, जिसको बेच के खा गए हो 2014 के बाद।
और आपने नरसिम्हा राव की बात कही तो बहुत अच्छा आपने याद दिला दिया 1995। अरे भाई अब अपने टर्न पे बोलिए। अरे भाई सोचिए कि अटल जी नेता प्रतिपक्ष के रूप में
हाँ, उस, उस टर्न की बात नहीं है, उस
चलिए मेरा मेरे
नेतृत्व करते गए थे, कश्मीर
कल्चर की है।
को अब आर पार के
का मुद्दा था।
और और।
सत्य की तो और बढ़ना है, और आज आर पार का आर पार में सत्य और तथ्य है। मोदी है तो मुमकिन है। पॉलिटिकल रैलियों में तो ये आपने नारा कई बार सुन लिया होगा, लेकिन आज मैं आपको इसका लिटरल मीनिंग बताऊंगा, क्योंकि बदलते हुए वर्ल्ड ऑर्डर में भारत की पोजीशन किस ऊंचाई को छू रही है, इसकी सबसे बड़ी झलक आज गुजरात में चल रहे वाइब्रेंट गुजरात समिट में हमें साफ साफ देखने को मिली। आपने यूएई के प्रेसिडेंट शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान को किसी भी बड़े पब्लिक फोरम पर या फिर इंटरनेशनल मंच पर बोलते हुए नहीं सुना होगा, लेकिन मोदी डिप्लोमेसी का असर देखिए, इंपैक्ट देखिए। वाइब्रेंट गुजरात समिट के लिए गुजरात पहुंचे शेख मोहम्मद बिन जायद ने ना सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी के साथ रोड शो किया, बल्कि समिट के दौरान वो प्रधानमंत्री मोदी और भारत के लोगों के प्रति अपना प्रेम छुपा भी नहीं पाए और वाइब्रेंट गुजरात के मंच से स्पीच भी दी। आपको जानकर हैरानी होगी कि पिछले साल यूएई ने कोप 28 कॉन्फ्रेंस को होस्ट किया था, जो कि एक बड़ी कॉन्फ्रेंस है। इसके बावजूद शेख मोहम्मद बिन जायद ने उस मंच पर कोई स्पीच नहीं दी थी। हो सकता है कि मोदी विरोधियों को यह बेहद सामान्य घटना लगे, लेकिन गुजरात में यूएई प्रेसिडेंट की स्पीच पूरी दुनिया में भारत की बढ़ती ताकत का एक बड़ा एग्जाम्पल है। वाइब्रेंट गुजरात के मंच पर ही एक और घटना हुई। मोरक्को के इंडस्ट्री मिनिस्टर रियाद मजौर ने जब जब वाइब्रेंट गुजरात में स्पीच देने के लिए आए तो उन्होंने श्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री ऑफ भारत कहकर प्रधानमंत्री मोदी का अभिवादन कर दिया और इसके बाद जो हुआ वो आप इन तस्वीरों से देख लीजिए।
Honorable Shri Narendra Modi, Prime Minister of Bharat.
Vibrant Gujarat global summit में रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने मोदी है तो मुमकिन है के नारे का मतलब समझाया और कहा कि मेरे विदेशी मित्र पूछते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है का क्या मतलब होता है, तब मैं उन्हें बताता हूं कि इसका मतलब नामुमकिन को मुमकिन बना देने वाला होता है। तब से वो भी मोदी है तो मुमकिन है कहने लगे हैं। लेकिन बात सिर्फ इंटरनेशनल डिप्लोमेसी की नहीं है, भारत की बढ़ती शक्ति का एक और परिचायक सबूत देख लीजिए। दुनिया भर में चल रहे आर्थिक सुस्ती के बीच वर्ल्ड बैंक भारतीय इकोनॉमी का लोहा मान रहा है वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि दुनिया भर में इकोनॉमिक स्लोडाउन के बावजूद भारतीय इकोनॉमी आने वाले सालों में शानदार रफ्तार से तरक्की करने वाली है। तो इन तथ्यों को देखिए और खुद अंदाजा, अंदाजा लगाइए कि मोदी है तो मुमकिन है का दावा कितना सही है और कितना गलत। अपनी वाणी को मैं विराम देता हूं। आपने इस कार्यक्रम को देखा, आपका आभार।